Hello friends, welcome to our next video. इस वीडियो में हम लोग हमारा Advance Accounting का नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। हम लोगों ने लास्ट वीडियोस जितनी भी अब तक की हैं, हम लोगों ने स्टार्टिंग के इसके फर्स्ट फोर चैप्टर्स उस वीडियोस में कवर अप कर लिए हैं। सो, अगर आप लोगों ने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप लोग जाके देख सकते हैं। फर्स्ट फोर चैप्टर्स हम लोगों के प्रॉपर वे से कवर हो चुके हैं। इनमें से हम लोगों ने लास्ट ईयर में जो एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हैं चारों चैप्टर्स के, वो भी क्वेश्चंस को कवर अप कर लिया है। सो, अगर आप लोगों ने अभी तक कोई भी वीडियो नहीं देखी है तो गाइस मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। एक चैप्टर हम लोग अभी के लिए स्किप कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट अकाउंट, क्योंकि यूनिट वन में से हमारा एक चैप्टर चॉइस में से निकल सकता है। हम लोगों ने फोर चैप्टर्स प्रॉपर वे से अच्छी तरह से कर लिए हैं, तो हम एक चैप्टर को स्किप अभी के लिए कर सकते हैं। तो अगर हमारे पास टाइम बचा तो हम इसको भी नो डाउट कवर अप करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोगों का है यूनिट सेकंड। यूनिट सेकंड में हम लोगों का है first chapter accounting for amalgamation and external reconstruction. इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को स्टार्टअप करेंगे और कोशिश करेंगे दो या तीन वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा इस चैप्टर के ऊपर हों। बाकी इसकी एक दो एक दो वीडियोस फिर इसके लास्ट ईयर क्वेश्चंस के ऊपर भी आएंगी, तो हमारी टोटल तीन या चार वीडियोस हो जाएंगी। तो हमें कोशिश करनी है कि ज़्यादा से कम से कम Topics करें इस चैप्टर से। मुझे आपको इस चैप्टर से रिलेटेड सिर्फ बेसिक क्लियर करना है, तो आप लोगों को ईजी हो जाएगा करना, ठीक है जी। हम लोग करेंगे हमारा यूनिट सेकेंड स्टार्ट इस वीडियो से, तो I hope आप लोगों को वो अच्छे से क्लियर हो, ठीक है जी। यूनिट नंबर सेकंड, इस वीडियो में देखिए हमको ध्यान से देखना क्या है। फर्स्ट हमारे पास चैप्टर का नेम क्या है, Amalgamation एंड एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन, ठीक है जी। Amalgamation, यहाँ से Amalgamation का पॉइंट दिख रहा है। पहले Amalgamation को रीड करते हैं। Amalgamation में होता क्या है। The term amalgamation is used when two or more companies carrying on similar business go into liquidation and a new company. देखिए एक एग्जाम्पल है, जब दो कंपनीज हैं, एक कंपनी है बी, ए कंपनी है ए कंपनी, एक कंपनी है बी कंपनी, दोनों ही पुरानी कंपनीज है, ठीक है, पहले से ओल्ड एग्जिस्ट कर रही हैं, दोनों मार्केट में एक दूसरे को कम्पीट कर रही हैं, ठीक है, कंपटीशन में है। इन दोनों ने क्या डिसाइड किया, भाई एक दूसरे से कंपटीशन करने में कोई फ़ायदा नहीं है, हम दोनों मिलके एक न्यू कंपनी क्रिएट करते हैं जिसका नाम होगा ए बी लिमिटेड। हम दोनों एक दूसरे को कम्पीट करने के बजाय क्यों ना हाथ मिला लें और एक ही कंपनी क्रिएट करें ए बी लिमिटेड, जिससे हमें प्रॉफिट ज़्यादा होएगा, ठीक है। वो होता है Amalgamation. ध्यान से रीड करिए, the term amalgamation is used when two or more companies carrying on similar business. उन्होंने दो बिजनेस सिमिलर था उनका और कंपटीशन में था, उन्होंने क्या डिसाइड किया कि हम लोग एक दूसरे के साथ पैचअप कर लेंगे, हम लोग एक दूसरे के अगेंस्ट होने की जगह एक दूसरे के साथ मिलकर बिजनेस को बढ़ाएंगे, तो अमेलगमेट करेंगे बिजनेस को, अमेलगमेट ज्वाइंट करेंगे ये उसके बाद जब ये कंपनी न्यू क्रिएट हो जाएगी तो ये न्यू कंपनी पहले इसके सब कुछ परचेज करेगी, जो भी रिलेटेड टू इसके शेयर होल्डर्स जो भी इसका है, ए बी कंपनी पहले इसका परचेज करेगी एंड देन एवरीथिंग इसका भी जो कुछ है सब कुछ परचेज करके टेक ओवर करेगी ये वाली कंपनी ए बी लिमिटेड। ठीक है जी। उसके बाद जो हमारी ये ए और बी ओल्ड कंपनीज है ये क्या हो जाएंगी, डिसॉल्व्ड। क्या हो जाएंगी, डिसॉल्व्ड। ये कंपनीज हो जाएंगी हमारी दोनों डिसॉल्व, खत्म हो जाएंगी। इसको हम दोनों, इन दोनों कंपनीज को हम लोग क्या कर देंगे, डिसॉल्व। इन दोनों का जो भी चीज़ होएगी उसको कौन टेक ओवर कर लेगा, ए बी लिमिटेड। तो इन दोनों को Amalgamation होके ए बी लिमिटेड क्रिएट हो गई। तो वही लिख रखा है, term amalgamation is used when two or more companies carrying on similar business got into liquidation and a new company is form to take over their business. दोनों कंपनीज के बिजनेस को किसने टेक ओवर किया, एक न्यू कंपनी ने। दोनों कंपनीज के बिजनेस को किसने टेक ओवर किया, इन दोनों ने मिलकर जो एक न्यू कंपनी क्रिएट की उसने। ठीक है, उसके बाद सेकंड पॉइंट इसमें कौन सा आता है, absorption. The term absorption is also used when existing company take over the business of one or more existing company. अब देखो, एक कंपनी है ए लिमिटेड, ठीक है, ये भी ओल्ड कंपनी है। एक है हमारी बी कम बी लिमिटेड कंपनी, ये भी पुरानी कंपनी है। एक है ए, एक है बी। जो एक कंपनी है ना, इसका मार्केट में कुछ खास नाम नहीं है, मतलब स्मॉल कंपनी है। बट जो ये बी कंपनी है, इसका ब्रांड बोलता है मार्केट में, ये बहुत बड़ी कंपनी है। तो बी कंपनी ने क्या ऑफर किया ए को कि भाई तेरी तो नाम भी नहीं बोलता, तेरे पास जो कुछ खास है भी नहीं, तो हम दोनों बंद करके एक नए नाम से कंपनी शुरू करेंगे, इससे अच्छा है मेरा मार्केट में पहले से इतना अच्छा नाम है, ब्रांड बना हुआ है, तो क्यों ना तू अपनी कंपनी को भी मेरे अंदर ही एग्जिस्ट कर दे, मतलब मेरे साथ ही ज्वाइन कर ले, अपनी को क्लोज कर दे। तो वही लिखा हुआ है, term absorption is also used when an existing company, ये एग्जिस्टिंग कंपनी थी, इसने एग्जिस्टिंग कंपनी ने एग्जिस्टिंग कंपनी को टेक ओवर किया। Existing company takes over the business of one or more existing companies, उसको बोलते हैं Absorption करना। इसने एग्जिस्टिंग कंपनी को टेक ओवर किया ना, ये कंपनी एग्जिस्ट करती थी बट इसका नाम बोलता था, तो उसने बोला कि तू मेरे में शिफ्ट हो जा, हम लोग मिल के बिजनेस करेंगे, एक दूसरे से कम्पीट करने का कोई फ़ायदा नहीं है, हम दोनों बंद अपनी अपनी बंद करके अलग अलग से नहीं खोलेंगे, इससे अच्छा है मेरा पहले से ही मार्केट में नाम है, तू मेरे में आ जा। फिर इस केस में क्या होएगा, सिर्फ ये कंपनी डिजॉल्व होएगी। इसमें क्या था, इसमें क्या था, ये भी डिसॉल्व हुई, ये भी डिसॉल्व हुई, और इसने कंपनीज को कितनी बार टेक ओवर किया, एक बार इसने ए कंपनी को टेक ओवर किया, एक बार इसने बी कंपनी को टेक ओवर किया, तो इसमें चार एंट्रीज हो गई, दो डिसॉल्व की, दो टेक ओवर की। ठीक है, इसमें एक डिसॉल्व हुई है और एक ही टेक ओवर हुई है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। Amalgamation हो गया, Absorption हो गया। थर्ड पॉइंट अकाउंटिंग चैप्टर का नाम देखो, Amalgamation एंड एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। अब देखते हैं हम लोग एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन के बारे में क्या बोलता है ये चैप्टर। एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन।
रिकंस्ट्रक्शन क्या बोलता है? It means reconstruction of a company financial structure. जो कंपनी का फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है उसको रिकंस्ट्रक्ट करना, ठीक है। देखो अगर हमारी दो कंपनीज है, कंपनीज का ना फाइनेंशियल स्ट्रक्चर ही बहुत वीक है, ठीक है। कंपनी के बहुत पुराने जैसे ज़माने में कंपनी का स्ट्रक्चर प्रिपेयर किया गया था, आज के ज़माने में वो नहीं चलता। कंपनी को प्रॉपर न्यू लुक देने की एक ज़रूरत है, पूरा न्यू, जैसे कह सकते हो ना आप, एक पूरा मेक ओवर करना है कंपनी का, न्यू करना है उसको, ठीक है। तो it may take place इधर विद और without the liquidation of the company. If a company is going into reconstruction, अब कंपनी को न्यू लुक दे रहे हैं, मेक ओवर कर रहे हैं, reconstruction is liquidated, then the reconstruction, तो उस रिकंस्ट्रक्शन को क्या बोलते हैं? एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। अगर हम लोग कंपनी को प्रॉपर पूरे वे से चेंज कर रहे हैं, अगर तो हमें कंपनी में छोटे मोटे चेंजेस करने हैं देन तो उसको बोलते हैं हम लोग इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। बट कंपनी को ओवरऑल लुक चेंज करना है, कंपनी का फाइनेंशियल स्ट्रक्चर चेंज करना है, देन उसको बोलते हैं हम लोग एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन, ठीक है जी। अब उसके बाद।